सब्सक्राइब कीजिए tech guru support चैनल को और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि Whatsapp पर ऑटोमेटिक चैट बैकअप कैसे बंद करें या फिर Whatsapp का जो चैट बैकअप है उसको पूरी तरीके से कैसे बंद करें। तो अगर आप अपने Whatsapp में चैट बैकअप नहीं लेना चाहते हैं, उसको बंद करना चाहते हैं या फिर केवल ऑटोमेटिक जो बैकअप हो रहा है उसको बंद करना चाहते हैं, तो फिर इस वीडियो को एंड तक देखते रहिए। तो चलिए सीखते हैं। तो दोस्तों, Whatsapp में चैट बैकअप बंद करने के लिए सबसे पहले आपको अपने Whatsapp को ओपन करना है। Whatsapp को ओपन करने के बाद अब यहाँ पर आपको सबसे ऊपर कोने में तीन डॉट दिखेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। फिर यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा सेटिंग्स का, अब आपको इस पर क्लिक कर देना है। सेटिंग्स पर क्लिक करने के बाद इस प्रकार का नया पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आप देखिए नीचे एक ऑप्शन मिलेगा चैट्स का, तो अब आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप चैट्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो अब यहाँ पर फिर से एक नया पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा चैट बैकअप, अब आपको इस पर क्लिक करना है। चैट बैकअप पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके Whatsapp का चैट बैकअप पेज ओपन हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर सबसे ऊपर आपको दिखा देगा कि आपका लास्ट बैकअप कब हुआ था और वो कितने साइज का था। अब चैट बैकअप बंद करने के लिए क्या करना है, नीचे आपको तीन चार सेटिंग मिलेगी। तो एक है बैकअप टू गूगल ड्राइव, दूसरा है गूगल अकाउंट, तीसरा है बैकअप यूजिंग सेलुलर और एक है इंक्लूड वीडियो। अगर आप अपने चैट बैकअप में केवल वीडियोस का बैकअप बंद करना चाहते हैं, मान लीजिए अगर आपके Whatsapp में वीडियोस का बैकअप हो जाता है और केवल आप उसको बंद करना चाहते हैं, तो यहाँ पर आपको इंक्लूड वीडियो वाला जो ऑप्शन है तो इसको आपको बंद कर देना है अगर इनेबल है तो। अब अगर आप अपने Whatsapp में ऑटोमेटिक चैट बैकअप को बंद करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको जो ऑप्शन दिख रहा है बैकअप टू गूगल ड्राइव, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको टोटल चार पांच ऑप्शन देखने को मिलेंगे। तो सबसे ऊपर है नेवर, उसके बाद है only when I tap backup, फिर है डेली, उसके बाद है वीकली और यहाँ पर है मंथली। तो अगर आपने डेली, वीकली या मंथली पर सिलेक्ट कर रखा है तो आपका चैट बैकअप होता रहेगा ऑटोमेटिक। लेकिन अगर आप ऑटोमेटिक चैट बैकअप नहीं करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है only when I am tap backup. जब आप इस पर क्लिक करके रखेंगे तो आपके Whatsapp में ऑटोमेटिक बैकअप नहीं होगा जब तक आप खुद से बैकअप पर क्लिक नहीं करेंगे। तो अभी देखिए यहाँ पर मैंने ये सेटिंग सेलेक्ट कर रखा है और जैसे यहाँ पर मैं बैकअप पर क्लिक करूँगा तो मेरे Whatsapp में चैट बैकअप होना शुरू हो जाएगा। लेकिन जब तक मैं यहाँ बैकअप पर क्लिक नहीं करूँगा तो मेरे Whatsapp में कोई भी चैट बैकअप नहीं होगा। तो यहाँ पर देखिए चैट बैकअप कंप्लीट हो चुका है लगभग।
तो देखिए यहाँ पर बैकअप हो गया है। तो इस प्रकार से आप अपने व्हाट्सएप में ऑटोमेटिक चैट बैकअप को बंद कर सकते हैं। जब आप बैकअप पर क्लिक करेंगे तभी बैकअप होगा। लेकिन अगर आप अपने व्हाट्सएप में ऑल टुगेदर हमेशा के लिए बैकअप को बंद करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको फिर से बैकअप टू गूगल ड्राइव पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा नेवर का, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके व्हाट्सएप में जो चैट बैकअप है वो हमेशा के लिए बंद हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर जैसे मैं बैकअप पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर मेरा चैट बैकअप नहीं होगा। देखिए यहाँ पर मेरा बैकअप नहीं हुआ, कुछ भी नहीं लिखा हुआ आया। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे व्हाट्सएप में चैट बैकअप पूरी तरीके से बंद हो गया है। तो इस प्रकार से आप अपने व्हाट्सएप में चैट बैकअप को बंद कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से पूछ लीजिएगा।